हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है DK Sir Classes में। Class tenth and class twelfth के बच्चों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है बाबू। देख लीजिए 2024 का ये प्रवेश पत्र है, ये एडमिट कार्ड, और जो रोल नंबर आएगा 10 अंक वाला, इसको कैसे भरना है बोर्ड एग्जाम की कॉपी पे और कौन सा पेन यूज करना है। बहुत सारे बच्चे गलती करने वाले हैं। देखिए 22 फरवरी 2024 को ऐसे भरना है कॉपी का कवर पेज बाबू, ठीक है। और पेपर में कौन सी कलम का प्रयोग करना है, बहुत सारे बच्चे का कमेंट आ रहा था, तो आज का ये वीडियो जो है काफी इंपॉर्टेंट है बाबू। आज की इस वीडियो को शुरू से अंत तक देख लेना। आपको गलती अगर थो, थोड़ा सा भी गलती करते हैं तो फेल हो सकते हैं। क्या मतलब सावधानियां बरतनी है। सबसे पहले वीडियो को प्यारा सा लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके फटाफट से जुड़ जाइए बाबू, ठीक है। दस अंक वाला रोल नंबर ऐसे भरना है, कैसे भरना है बाबू, वरना हो सकते हो फेल। एक मिस्टेक और पूरा भारी जो है पेपर, कितना लाखों तैयारी आप कर लीजिए, अगर आप मिस्टेक कर देंगे तो आपकी कॉपी जो रोल नंबर होगा वो चढ़ेगा ही नहीं नेट पे, तो कैसे पास होंगे। तो एक सावधानी आपको बरतनी है। क्या क्या, बहुत सारे बच्चे को रोल नंबर भरने नहीं आ रहा है, कितने बच्चे कमा लगा रहे हैं, कितने बच्चे दहला कर लिख रहे हैं, लेकिन टॉपर का लिखा हुआ टॉपर कैसे भरते हैं, आज ये आपको रियल फैक्ट हम बता देते हैं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देख लीजिए बाबू। और देखिए यहाँ पे सबसे पहले सबसे पहले मेरी बात को एक एक चीज को ध्यान से निचोड़ करके समझ लीजिए, ठीक है। अंत तक समझिएगा कि 22 फरवरी जो है 2024 का आपका हिंदी का पेपर है, फर्स्ट पेपर। इसके बाद कोई भी पेपर में आप भरेंगे तो ये पहले सीख लीजिए कि 22 फरवरी को ऐसे भरना है कॉपी का कवर पेज। बहुत सारे बच्चे को कॉपी का कवर पेज रिप्रेजेंट ही नहीं करने आएगा और लाखों कॉपी में सुंदर से सुंदर लिख लीजिए, तो कैसे कॉपी चेक होगी बाबू आपको। इसलिए मैं बता रहा हूं कि एक भी मिस्टेक नहीं करना है, आज पूरी तैयारी के साथ बता देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए बाबू, पेपर में कौन सी कलम का प्रयोग करें, ठीक है। और आपको पेपर के थ्रू, ये जो पेपर आप देख रहे हैं 2023 का इंग्लिश का और ये हिंदी देख रहे हैं, इसमें से क्वेश्चन भी लिख करके सिखा देंगे कि कैसे भरना है, गर्दा कर देंगे एकदम धुआं धुआं एकदम 22 तारीख को, बोल रहे हैं ना। देखिए पेपर में कौन सी पेन का यूज करना है, बहुत सारे बच्चे का कमेंट ही कमेंट भर गया है। तो देखिए यहाँ पे चार पेन लाया हूं, नीला कलम का यूज करना है कि नहीं करना है, काला का यूज करना है या नहीं, लाल का या हरा का, चारों में से किसका प्रयोग करना है। सबसे पहले अलाउड जो पेन है, अलाउड जो पेन है किसका प्रयोग करना है, सबसे पहले नीला पेन, बोर्ड एग्जाम में नीला पेन का प्रयोग करना है। इसके बाद काला पेन, यहां पे देख लीजिए दो पेन एकदम अलाउड है, दो पेन से अधिक पेन कोई भी नहीं लेकर जाना है, ठीक है। लाल पेन से एकदम वर्जित है और हरा पेन, कोई भी अदर पेन जो है नहीं चलेगी, सिर्फ अलाउड कौन सी है तो नीला पेन और काला पेन, यानी कि ब्लू एंड ब्लैक पेन से ही आपको कॉपी पूरा भरना है, ठीक है बाबू। ये तो आपको क्लियर मालूम चल गया, कोई भी अदर पेन का यूज नहीं करना है। अब देखिए एक एक चीज आपको हम सिखा देते हैं एडमिट कार्ड पे। एक एक एडमिट कार्ड जो बच्चे देख रहे हैं ना, रोल नंबर दस अंक वाला, ये देखिए सेंटर का नाम भरने में गलती कर रहे हैं बहुत बच्चे, एक एक चीज इसमें क्लियर हम कर देते हैं।
और देखिए बाबू, ये पेन जो आप देख रहे हैं ना, ये जेल पेन है। क्या है? जेल पेन है। और यहाँ पर भी जेल पेन है, लेकिन आपको बोर्ड एग्जाम में अलाउड है डॉट पेन का। डॉट पेन से लिखना है। डॉट पेन से लिखने से क्या होता है कि पेज जो है, देखिए यहाँ पे मैं लिख करके भी बताऊंगा आपको, एक एक पेज पर ये बोर्ड एग्जाम की कॉपी का पेज ऐसा ही आएगा। एक एक पेज पे आपको सिखाऊंगा कि कैसे भरना है, मार्जिन लाइन कितना खींचना है, पूरा हम डीपली आपको नॉलेज आज इस वीडियो में दे देते हैं बाबू, एक भी भटकने की जरूरत नहीं कॉपी में, ठीक है। यहाँ पे देखिए, आपको जेल पेन से नहीं लिखना है, आपको डॉट पेन से यूज करके लिखना है। कौन सी पेन से आपको हेडिंग डालना है, कौन सी पेन से हेडिंग के बाद लिखना है। चलिए शुरुआत करते हैं बाबू। एडमिट कार्ड सामने रख लीजिए पेपर का समय में, ठीक है। अब यहाँ पे ब्लू पेन निकाल लीजिए, मैं आपको ब्लू पेन से भर के सिखा देता हूँ, लेकिन आपको डॉट पेन का यूज करना है, ठीक है। अभी सिखाएंगे। देखिए मैं दो पेन का यूज अभी कर रहा हूँ, कौन कौन सी, एक है ब्लैक पेन हेडिंग के लिए, एक है आपको यहाँ पे ब्लू पेन, ठीक है। अब देखिए दोनों पेन का यूज करेंगे बाबू। सबसे पहले ब्लू पेन उठाते हैं, अभी ब्लैक पेन का यूज नहीं है। अभी मार्जिन लाइन खींचने के लिए जानते हैं किसका प्रयोग करना पड़ेगा, ये जो स्केल है ना, स्केल का भी यूज करना पड़ेगा। अभी एक एक चीज सीख लीजिए बाबू, ठीक है। सबसे पहले यहां पे लेके आते हैं, अपना ध्यान केंद्रित करके रखना, ठीक है। सबसे पहले लिखा है परीक्षार्थी सभी प्रविष्टियां शुद्ध एवं स्पष्ट भरें। जितने भी बच्चे हैं ना, शुद्ध शुद्ध भरना है, ओवर राइटिंग नहीं करना है, ठीक है ना। अगर ओवर राइटिंग आप कर देंगे तो समझिए कि आपका नंबर जो है ना चढ़ नहीं पाएगा। इसलिए कह रहे हैं कि ध्यान से पहला पेज को भरना है बाबू, सावधानियां बरतनी है। लिखा है परीक्षार्थी का अनुक्रमांक अंकों में, देखिए आपका एडमिट कार्ड पे यहाँ कोने में अनुक्रमांक लिखा होगा, जैसे कि लिखा है ना कि बाईस छियालीस तिहत्तर दस चौरासी लिखा है ना, हम लिख देते हैं। कैसे लिखना है, ओवरराइटिंग नहीं करना, खूब सुंदर से आराम से ऐसे लिख देना। बाईस छियालीस लिखा है, बाईस छियालीस, इसके बाद तिहत्तर है, ठीक है, तिहत्तर, इसके बाद दस है बाबू, दस है, इसके बाद चौरासी है। इस तरीके से मैंने अच्छे से लिख दिया। ओवरराइटिंग तो आपको खुद करना ही नहीं है, एक ही बार में साफ साफ भर देना। इतना हो गया काम। दूसरे नंबर पॉइंट पे आएंगे। दूसरे नंबर बोला है कि परीक्षार्थी का अनुक्रमांक शब्दों में। बहुत बच्चे गलती ये कर रहे हैं ना, देखिए कि इसको क्या कर रहे हैं कि दहला के लिख रहे हैं कि इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ अरब दो अरब ऐसे करके मतलब दहला के लिख रहे हैं, तो इतना जगह नहीं होता है, ऐसा लिखने का अलाउ भी नहीं है। कैसे लिखना है, अब बहुत बच्चे तो कमा लगा लगा कर भी लिख रहे हैं, इसको कैसे लिखेंगे, देखिए जिसे एक एक शब्द में लिख दीजिए। जैसे दो है ना, तो पहले क्या लिखेंगे प्यारे स्टूडेंट, यहाँ पे लिखेंगे दो। कैसे लिखेंगे, दो लिखेंगे, फिर दो है ना तो फिर दो लिखेंगे। अब बहुत बच्चे तो इसमें कमा लगा लगा के लिख रहे हैं, कमा सिर्फ नहीं लगाना है, ये गलती मत करना। इसके बाद क्या है, चार है, ठीक है ना। इसके बाद क्या है बाबू, चार है, इसके बाद छह है, ठीक है, इसके बाद क्या है, छह है, इसके बाद सात है, इसके बाद क्या है बाबू, सात है, इसके बाद क्या है, तीन है। इसी तरीके से लिखना है, कॉमा तो इसमें लगाना ही नहीं। बहुत बच्चे ऐसे लिख रहे हैं, गलती कर देंगे ऐसे। तीन के बाद क्या है बाबू, एक है, इस तरीके से एक भरिएगा। इसके बाद शून्य है तो यहाँ पे शून्य लिखिएगा, ठीक है ना।
आराम से शांति से लिखना है, घबराना नहीं है पेपर में, ठीक। इसके बाद क्या लिखेंगे, आठ लिखेंगे। इसके बाद क्या है बाबू, इसके बाद चार है। इस तरीके से आप पूरे को अच्छे से शब्दों में लिख देंगे। अब बहुत बच्चे तो कमा लगा रहे हैं इस तरीके से, ऐसा कभी गलती मत करना आप, ठीक। इस तरीके से अंकों में एक एक शब्दों को यहाँ पे शब्दों में लिख देंगे, ठीक है बाबू। अब यहाँ से तीसरे पॉइंट पे आते हैं। जरूरी पहले तो यही है, अगर यही भरने नहीं आएगा तो कॉपी लिखने से क्या फायदा है। देखिए विषय एवं प्रश्न पत्र कि हाँ बाबू कौन सा विषय है और कौन सा प्रश्न पत्र है। तो आप हिंदी का पेपर जिस दिन देंगे तो हिंदी भरेंगे, जो हिंदी सामान्य हिंदी वही। अगर इंग्लिश का पेपर दे रहे हैं बाबू तो इंग्लिश भरिएगा, जो भी पेपर दे रहे हैं ना वो चीज यहाँ पे भरना है। जैसे विषय है तो हिंदी है तो यहाँ पे सामान्य हिंदी भर दीजिए। क्या भरेंगे, सामान्य, ठीक है ना। यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं, यहाँ पे छूट गया सामान्य, मिस्टेक हो गया थोड़ा सा, लेकिन आपको पेपर में ऐसे मिस्टेक्स नहीं करना, एक ही बार में साफ भरना है, सामान्य, ठीक है, सामान्य अच्छे से भर लेना। और हिंदी लिख दीजिएगा, क्या लिखेंगे, सामान्य हिंदी, सामान्य हिंदी भर लेंगे, ओवरराइटिंग नहीं करना है, साफ साफ भर देना है। इसके बाद प्रश्न पत्र, प्रश्न पत्र में केवल भरना है बाबू, केवल क्या भरना है, केवल भर दीजिएगा। आप लोग ध्यान रखिएगा क्या भरना है, केवल भर दीजिएगा। इसके बाद प्रश्न पत्र पर जो संकेतांक है, प्रश्न पत्र अंकी संकेतांक, जैसे कि यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे दिया रहेगा कॉर्नर में, जिसे 302 डी वाई लिखा है, 302 डी वाई यहाँ पे लिख दीजिएगा इस डब्बे में 302 लिखिएगा प्यारे स्टूडेंट, और यहाँ पे डी वाई इस तरीके से। समझ में आ गया कि नहीं, एक एक चीज हमारी, एक एक चीज समझ लेना प्यारे स्टूडेंट। इसके बाद चार नंबर पे चलेंगे बाबू, लिखा है कि परीक्षा का दिन, आपका परीक्षा का दिन मान लीजिए कि सोम, जो 22 तारीख है ना, 22 फरवरी को, तो वहां पे कौन सा दिन पड़ेगा, गुरुवार। कौन सा बाबू, गुरुवार। यहाँ पे लिख दीजिए गुरुवार, ठीक है, यहाँ पे लिख दीजिएगा गुरुवार। अब यहाँ पे गुरुवार हो गया, उसको छोड़ दीजिए। पांच नंबर में आते हैं प्यारे स्टूडेंट, परीक्षा तिथि एवं पाली। परीक्षा का तिथि यानी पूछा है तो 22 तारीख को है ना, तो इस तरीके से 22 लिख लीजिएगा। यहाँ पे कौन सा महीना है, दूसरा महीना है। इसके बाद यहाँ पे 2024 के जगह इस तरीके से लिख देंगे, ठीक है। इसके बाद एवं लिखा है तो आप भी एवं लिख लीजिए। एवं पाली पूछा है इसमें, पाली मतलब 12 वाला का द्वितीय पाली होता है दोपहर के बाद 2 बजे से, और प्रथम मतलब 10 वालों का, तो 10 वाले रहेंगे तो प्रथम लिखेंगे और 12 वाले यहाँ पे द्वितीय लिख देंगे, ठीक है। इसी फॉर्मेट में आपको एकदम सही सही अच्छे से लिख के आना है, ठीक है। इसके बाद परीक्षा केंद्र का नाम, यहाँ पे देखिए एडमिट कार्ड जो मिलेगा प्यारे स्टूडेंट, यहाँ पे लिखा रहेगा परीक्षा केंद्र का नाम। यहाँ पे परीक्षा केंद्र का नाम, ये जो कोड दिया है ना जीरो सात जीरो नौ जीरो, ये लिखा है पर, परमेश्वर चौधरी संस्कार भारतीय विद्यापीठ एच एस एस यहाँ पर सलेमपुर बलिया, इस तरीके से लिखा है। तो आपको पूरा अच्छे से साफ साफ सुंदरता से लिख देना है। चलिए मैं लिख के आपको दिखा देता हूँ। देखिए बाबू, ये जो है ना स्कूल का जो नाम है बहुत बड़ा में दिया है, जैसे कि इतना दिया है, बहुत लंबा दिया है, तो यहाँ पे लिखने के लिए जगह नहीं मिलेगा। मैं लिख दिया हूँ जैसे कि seven zero zero seven zero seven zero nine zero, इसमें परमेश्वर चौधरी संस्कार भारतीय विद्या, देखिए शॉर्टकट में भी लिख देंगे ना, जो एग्जाम सेंटर पे दिलवा रहा होगा उस सर से पूछ के कि सर इसका शॉर्टकट में भी लिख सकते हैं, तो आराम से शॉर्टकट लिख लीजिए। बहुत लंबा दिया सेंटर का नाम, देख रहे हैं ना, इतना बड़ा सा कॉलेज का नाम है, तो आप लोग इस तरीके से शॉर्टकट में भी लिख लीजिएगा पूछ के, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को छोटा छोटा भी नाम कॉलेज का होगा, जो भी बड़ा होगा शॉर्टकट में लिख लेना, ठीक। इसके बाद आगे देखिए यहाँ पे लिखा है ना कि परीक्षा <clears throat> परीक्षा संख्या, माने परीक्षा एग्जाम रूम में किस रूम में बैठे हैं, एक नंबर में बैठे हैं तो एक लिख लीजिएगा इस तरीके से। अगर आप दो नंबर में हैं तो दो लिख लीजिएगा, जो जिस रूम में है तो लिख लीजिएगा। यहाँ पे लिखा है कक्ष निरीक्षक का पूरा नाम, कक्ष निरीक्षक का पूरा नाम वो हस्ताक्षर। यहाँ पे आपको कहीं भी टच नहीं करना है, ये आपको भरने के लिए अलाउ नहीं है, ये वाला आपको खाली इसी तरीके से छोड़ना है। ये केवल जो गार्डिंग लेकर के एग्जाम दिलवाए रहेगा क्लास में घूमकर, वही यहाँ पे साइन करेगा और वही यहाँ पे डेट भी डालेगा, ठीक है। अगर चाहते हैं तो आप भी डाल सकते हैं, लेकिन ये दोनों छोड़ दीजिएगा, वही डालेगा, ठीक। इसके बाद ये तो कंप्लीट हो गया। अब हम चलते हैं कॉपी को लिख कर दिखाएंगे कि कौन सा पेन का यूज करेंगे, कैसे आपको लिख के आना है पेपर में। सबसे पहले नंबर बाबू देख लीजिए, ये है आपका मान लीजिए कि हिंदी का सामान्य हिंदी 2024 का पेपर और ये इंग्लिश का 2023 का। दोनों को थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन करके हम बता देते हैं, ठीक है ना। अब देखिए सबसे पहले मार्जिन लाइन खींचने के लिए आपको स्केल लेकर जाना पड़ेगा। एक एक सावधानियां बरतनी है। बहुत सारे बच्चे मार्जिन लाइन खींचते हैं ना, तो यहाँ से स्केल से इधर से भी खींच लेते हैं और इधर से भी खींच लेते हैं। इससे मतलब ये सोचते हैं कि कम लिखना पड़ेगा और कॉपी जल्दी भर जाएगी। ऐसी गलती नहीं करना है, नहीं तो एग्जामिनर आपका नंबर काट देगा, पक्का काटेगा। एक स्केल के माध्यम से एक यहाँ पे बस साइज ले लीजिएगा इस तरीके से, हाँ कि इतना साइज में हमें खींचना है, और ब्लैक पेन से आपको यहाँ पे मार्जिन लाइन इस तरीके से खींच लेना है, ठीक है बाबू। अच्छे से समझ लीजिए, मेरे इस वीडियो के द्वारा बहुत हेल्प मिलेगा आपको, गारंटी बोल रहा हूं। अब यहाँ पे मार्जिन लाइन खींच लिए, अब पेपर लेते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे भी रोल नंबर लिखने के लिए मैं बताऊंगा, लास्ट में रोल नंबर क्यों लिखना है, एक एक चीज समझ लीजिए, नहीं तो आपकी कॉपी जो है कोई चेंज भी कर सकता है, इसलिए सावधानी बरतना आज के युग में बहुत जरूरी है। सामान्य हिंदी 2024 का पेपर है, जैसे कि आपको यहाँ पे कॉपी में लिखना है, देखिए खंड क से स्टार्ट करेंगे और इसमें पहला प्रश्न लिखा है ना क, यहाँ पे ख, इसमें ग, घ, अंग, पांच क्वेश्चन रहेंगे पहला में। तो देखिए सबसे पहले खंड से स्टार्ट करेंगे, क्या करेंगे, नया पृष्ठ से स्टार्ट करना है बाबू, ठीक। कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखिएगा, सबसे पहले ध्यान रखिए खंड लिखिए, क्या लिखना है बाबू, यहाँ पे लिखिएगा खंड।
क्या लिखना है बाबू, यहाँ पे खंड लिखिएगा, और कौन सा खंड कर रहे हैं तो क कर रहे हैं, तो यहाँ पे क लिख लेना इस तरीके से, ठीक। इसको अगर टाइम मिल जाए तो इस तरीके से अंडरलाइन भी कर देना ताकि बेहतर दिखे, समझ में आ रहा ना। इस तरीके से खंड क हो गया। अब प्रश्न संख्या पहला है ना, यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या डाल लीजिएगा, इसी तरीके से लिखिएगा जो मैं फॉर्मेट बताते चल रहा हूँ। यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या, ठीक है ना, प्रश्नोत्तर इस तरीके से प्रश्नोत्तर यहाँ पे संख्या लिख दीजिएगा, ठीक है, प्यारा और साफ साफ लिखना इसको ताकि सुंदर दिखे सभी बच्चों से। यहाँ पे एक लिख लीजिएगा। अब यहाँ पे अंडरलाइन थोड़ा कर देना अगर टाइम मिलता है तो, और नहीं मिलेगा तो अपना क्वेश्चन मत छोड़ना इसके चक्कर में, ठीक। इस तरीके से आप क्वेश्चन नंबर डाल लीजिएगा। इसमें पहला प्रश्न दिया है क नंबर, दूसरा है ख नंबर, तीसरा है ग नंबर, चौथा है घ नंबर। ऐसे पहले मैं ट्रिक बताता हूँ कि सबसे पहले जल्दी में और अच्छा से कैसे लिखेंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पे क लिख लेना है, इसके बाद ख लिखिएगा, मैं तरीका बता रहा हूँ ध्यान से समझिए। ग लिख लीजिएगा, इसके बाद घ लिख लीजिएगा, इसके बाद अंग लिख लेना, ठीक है। पांच बहुविकल्पी रहेंगे। अब देखिए ट्रिक समझिए। आपका मान लीजिए कि क का निम्नलिखित में से हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है, ये पहला ही सही है, ए नंबर विचार और वितर्क। तो लिखेंगे कैसे, ए पहले लिख लीजिए काला पेन से इस तरीके से, और ब्लू पेन का यूज करके इसको अब क्या करेंगे, यहाँ पे विचार और वितर्क लिखिएगा, विचार, ठीक है ना, विचार यहाँ पे लिखिएगा विचार और, और वितर्क लिखना है, विचार और वितर्क, ठीक है बाबू। इसी तरीके से इसी फॉर्मेट में छाप देना है आपको। इसके बाद दूसरा देख रहे हैं ना, निम्नलिखित में से आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी सॉरी रामचंद्र शुक्ल का द्वारा लिखी निबंध कौन सा है, तो डी नंबर कविता क्या है, यही बस इस तरीके से लिख देना है। डी नंबर लिख लीजिएगा ब्लैक पेन से और लिखेंगे कविता क्या है। बस एक एक दो दो क्वेश्चन बताऊंगा, आगे आप लोग समझा समझ लीजिए। कविता, कविता यहाँ पे लिखेंगे क्या है, कविता क्या है, यही ना। इस तरीके से पूरे जो भी है पांचों अंग तक आराम से <clears throat> एक एक क्वेश्चन को आप सटीकली कर लेंगे। अब आगे जो है आप दो नंबर क्वेश्चन को, ये भी गद्या, ये भी बहुविकल्पी है, तो सेम यहाँ पे भी प्रश्नोत्तर संख्या दो डालेंगे, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पे थोड़ा थोड़ा समझाना जरूरी है। <clears throat> यहाँ पे जैसे कि प्रश्नोत्तर संख्या क्या डालेंगे बाबू, प्रश्नोत्तर संख्या, लाइन नहीं छोड़ना इसमें, ठीक है। प्रश्नोत्तर संख्या लिख लीजिएगा, प्रश्नोत्तर संख्या इस तरीके से, और यहाँ पे दो नंबर, ठीक है। इस तरीके से अंडरलाइन, टाइम मिले तो करना, अगर नहीं मिलेगा टाइम तो अपना प्रश्न पे ध्यान देना, ताकि प्रश्न नहीं छूटना चाहिए, छूट जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। इसमें प्रश्न उत्तर संख्या दो लिख लेंगे बाबू। <clears throat> जो भी है ना एक एक को मैं बताऊंगा, बस एक एक को सॉल्व नहीं करा रहा हूं, बस तरीका बता रहा हूं। रामधारी सिंह दिनकर प्रमुख कवि हैं, रामधारी सिंह दिनकर जो है प्रमुख कवि हैं, किस, तो बी नंबर विकल्प सत्य है, प्रगतिवादी काव्य धारा के, तो यहाँ पे बी लिख लीजिएगा, यहाँ पे क पहले लिखिए, पूरा का क, यहाँ पे ख लिख लेना। इस तरीके से जितने भी क्वेश्चन है ना अब क का बी नंबर सही है ना, इस तरीके से तो बी लिख लीजिएगा, थोड़ा साफ साफ आप लोग लिखिएगा। कौन सा है, प्रगतिवादी काव्य धारा, यहाँ पे लिखेंगे प्रगतिवादी, प्रगतिवादी काव्य धारा, प्रगतिवादी काव्य धारा, ठीक है बाबू, काव्य धारा। इस तरीके से सारे ऑप्शंस को यहाँ पे उतार देना है, ठीक। इस तरीके से जितने भी दूसरा के भी हैं पांचों कर लेंगे ना बाबू। अब थोड़ा थोड़ा मैं आपको हिंट दे देता हूँ, बस तीसरा प्रश्न तक जाएंगे, इसके बाद आप लोग खुद कर लेंगे, ठीक है। देखिए जैसे कि यहाँ पे देखिए तीसरा प्रश्न पे, तीसरा प्रश्न का ये मान लीजिए कि आपका तीसरा प्रश्न का ये गद्यांश दिया रहेगा, ये आपको अच्छे से करना पड़ेगा, जिससे यहाँ पे भी गद्यांश का अथवा में दिया है, तो प्रश्नोत्तर संख्या बस आपको ये पांचों पहले कर लेना है दूसरा का, ठीक है। पांचों कर लेंगे, यहाँ तक मान लीजिए अंग तक होगा, क यहाँ पे ख ग, इसके बाद घ है, <clears throat> इसके बाद अंग है, कर लेंगे ना पांचों। यहाँ से प्रश्नोत्तर संख्या डाल लीजिएगा, क्या डालेंगे, प्रश्नोत्तर, प्रश्नोत्तर तरीका समझ लीजिए, आज सीख लेंगे तो उस दिन दिक्कत नहीं होगा ना, आराम से छाप के आएंगे, आ, स्कोर करेंगे, एकदम धुआं धुआं करके आएंगे। यहाँ पे तीसरा नंबर डाल लीजिएगा इसे, ठीक है प्यारे स्टूडेंट। जो भी हमारे प्यारे स्टूडेंट नए नए जुड़े हैं, वीडियो को लाइक नहीं किया, प्यारा सा लाइक कर देना, चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। ये प्रश्नोत्तर संख्या हो गया ऐसे। अब इसमें जैसे कि गद्यांश आपको ये करना है, तो यदि यह नवीकरण यहां से लेके और यहां तक इसका संकेत डाल देंगे। संकेत आपको ब्लैक पेन से यहां पे लिखिएगा इस तरीके से, संकेत, ठीक है ना, संकेत इस तरीके से लिख के <clears throat> और ब्लू पेन उठाइएगा। यदि वह, हम बता रहे हैं यहाँ पे, यदि वह, बस इतना लिख के और यहाँ पे डॉट डॉट ऐसे हाली मतलब अच्छे से भर देना है, डॉट डॉट कर लेंगे। तो ये मैंने डाला यदि वह नवीकरण, इसका लास्ट वाला है का होना चाहिए, यही भर देना है। का लिखेंगे, का होना चाहिए, का होना चाहिए। ये देखिए मैंने जेल पेन का यूज किया है, ये आपका दस रुपये का मिलता है, क्या मिलता है, लक्सर का। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये मार्केट में कहीं भी मिल जाता है। तो इसको आप देखेंगे कि इसी से लिखे हैं तो इस बगल निकल रहा है कि नहीं, इसका फिगर समझना जरूरी है ना बाबू। देखिए ये हम पेज उलाट रहे हैं, अब आएंगे इधर, इधर देखिए <clears throat> यहाँ पे मतलब कम दिखाई दे रहा है, कम दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। इसी तरीके से आपको थोड़ा ये वाला दस वाला ले लीजिएगा, कोई मतलब गाढ़ा चलता हो जिससे हाईलाइट कर सके। और इसका प्रयोग ना करके आप लोग किसका प्रयोग करना, डॉट पेन का यूज करना। डॉट पेन भी मतलब वही जो कि थोड़ा गाढ़ा कम होती है उसी को बोलते हैं, ठीक है ना, उससे आप लोग भर लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपको हिंदी का पूरा जो है संदर्भ प्रसंग यहाँ से तीन नंबर प्रश्न से डाल डाल के कर लेंगे कि नहीं, आराम से कर लेंगे ना इसमें। अब इसमें आगे कोई बताने की दिक्कत नहीं है, बस इंग्लिश का मैं थोड़ा सा आपको जानकारी दे दूं बाबू, बहुत जरूरी है एक एक प्रश्न को, एक एक सब्जेक्ट को सीखना, ठीक है ना। अब यहाँ पे थोड़ा सा मार्जिन लाइन <clears throat> खिंचवा देता हूँ। देखिए ध्यान दीजिएगा, इसलिए मैं बोला हूँ ना कि एक एक चीज मैं सिखा रहा हूँ। यहाँ पे स्केल के साइज बस लेना है, ज़्यादा ये नहीं कि यहाँ तक लेकर आ जाइए और कॉपी भरने के चक्कर में कर लीजिए तो एग्जामिनर बहुत तेज तराक होते हैं, जो कॉपी चेक करता है वो समझ जाएगा कि जो बच्चा है फॉरवर्ड है, ये कॉपी भरने के लिए ऐसा किया है। अब चलिए प्रश्नोत्तर संख्या स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो आपको इंग्लिश का पेपर दिखाते हैं। इंग्लिश का पेपर जो है यहाँ पे है, देख लीजिए, ये 2023 का पेपर है। इसमें सेक्शन वाइज जाएगा, चार सेक्शन। सेक्शन ए को करेंगे। सबसे पहले देखिए आपको भरना है बाबू सेक्शन, क्या लिखेंगे सेक्शन, यहाँ पे क्या लिखेंगे सेक्शन, ठीक है। सेक्शन क्या है, ए है। सेक्शन ए जो है क्या चीज है, रीडिंग्स है। देखिए मैं ये बिंदु दे दिया, ये बिंदु आपको नहीं देना है। जैसे इसमें लिखा है सेक्शन ए रीडिंग, आपको ऐसे लिख देना है। यहाँ पे लिख दीजिएगा रीडिंग, यहाँ पे रीडिंग से इस तरीके से आराम से छाप देना बाबू। हम एक एक जो तरीका बताते हैं ना एकदम बेहतरीन बताते हैं, ऐसा कोई भी नहीं बताता है बाबू, हम गारंटी ले रहे हैं ना, कोई भी नहीं बताएगा। एकदम तैयारी अच्छी कर लीजिएगा। <clears throat> यहाँ पे जैसे पहले सेक्शन में एक गद्यांश आएगा, तो ये आपको गद्यांश रहेगा, मान लीजिए कि पैसेज रहेगा, अनसीन पैसेज, इसको पढ़ेंगे। इसमें प्रश्न जो दिया रहेगा, पहला प्रश्न का यहाँ पे क्वेश्चन नंबर यहाँ पे कैसे लिखेंगे, देखिए क्वेश्चन नंबर लिख लीजिएगा प्यारे स्टूडेंट। यहाँ पे क्वेश्चन, यहाँ पे नंबर, यहाँ पे एक लिख लीजिएगा और यहाँ पे कॉमा लगा के यहाँ पे ए एन एस आंसर लिख लीजिएगा। इस तरीके से इसी फॉर्मेट में आप लोग एकदम अप्लाई कर दीजिएगा, टॉपर बनेंगे, टॉपर, ठीक है। <clears throat> प्रश्नोत्तर संख्या पहला हो गया प्यारे स्टूडेंट। अब क्या करना है ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे पहला प्रश्न लिखा है कि what should be the aim of education, इस पैसेज को पढ़ के इसी में से आंसर देना है। तो बस कुछ करना नहीं है, बस यहाँ से ए नंबर लिख देना है, ए नंबर, ए नंबर का यहाँ से आंसर छाप देंगे, ठीक है। अब या मान लीजिए कि बी नंबर करना है तो यहाँ तक आया है तो बी नंबर यहाँ डाल के इसको बी नंबर भर लेंगे, ठीक है। इसी तरीके से सारे क्वेश्चंस को करना है, जितने भी सेक्शन वाइज क्वेश्चंस आएंगे सबको ऐसे ही कर लेना है। अब मान लीजिए कि सेक्शन बी करना है तो आपको सेक्शन बी लिखेंगे, इसमें सेक्शन सी करना है, ऐसे ही सभी को मैंने बता दिया। इसी फॉर्मेट में एकदम बढ़िया से लिखेंगे बाबू, ठीक है। मैंने बताया कि 10 अंक वाला रोल नंबर कैसे भरना है, क्या क्या सावधानियां बरतनी है, सब कुछ आपको बता दिया कि कमा लगा के नहीं लिखना है, सावधानी बरतनी है, सभी चीजें मैंने अच्छे से बता दिया। वीडियो को प्यारा सा लाइक कर देना, अपने दोस्तों में, अपने मित्रों में, सबके पास शेयर पे शेयर कर दीजिए, व्हाट्सएप पे, फेसबुक, हर एक जगह इस वीडियो को एकदम तहलका मचा दीजिए। DK Sir Classes पे आइए और तैयारी जबरदस्त कीजिए। हिंदी, इंग्लिश, फिजिक्स सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ भी फ्री में मिल रहा है। थैंक्स फॉर वॉचिंग बाबू।